20 ग्राम हर रोज खाएं ये चीज जॉइंट पेन, आँखों की कमजोरी, खून की कमी, शारीरिक थकान, कमजोरी, अलजाइमर जैसी बिमारी आपको नहीं होगी और साथ में मिलेंगे भरपूर फाइदे नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं, उससे आपके जोडों का दर्द ठीक हो जाएगा, ये आपके जोडों में, घुटनों में, हाथ, पैर, कमर में, कहीं पर भी दर्द रहता है, वो ठीक होगा इस ओश्दी के सेवन से आपकी आँखे कमजोर हो गई हैं, आँखों की रोशनी कम है, दिखाई नहीं देता, आँखों की प्रब्लम इससे दूर होगी, ये आपके अंदर दुबला पन है, कमजोर आप दिखाई देते हैं, शरीर में कमजोरी है, वो सब इससे ठीक हो जाएगी, और आप हश्ट-फ शमताइस से बढ़ जाएगी, अलजाइमर जैसी बिमारी में भी आपको ये फाइदा करेगी, पाचन तंतर को मजबूत कर देगी ये ओश्टी, और दोस्तों ये ओश्टी आपके थायराइड में भी आपकी हेल्प करेगी, ये आपका थायराइड बढ़ रहा हो, तब भी आपकी हेल्प करेगी से कंट्रोल करने में, जी हाँ दोस्तों, आज जिस ओश्टी के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो और कुछ नहीं, बलकि सूखा नारियल है, दोस्तों सूखा नारियल तो आपने देखा ही होगा, सूखा नारियल हमें बहुत ही फाइदे देता है, क्यो में किया जाता है इसका तेल भी इस्सेमाल किया जाता है इसका दूद भी इस्सेमाल किया जाता है और दोसों इससे बहुत सारे द्यंजन भी बनाए जाते हैं साथ ही ये दोसों पूजा में भी प्रियोग किया जाता है कच्चे नारियल का भी अगर हम पानी पीते हैं उससे भ प्रकार का रोग हमारे श्रीर में नहीं लगता, दोस्तो नारियल में ऐसे तत मुझूद होते हैं, जो उम्र के बढ़ने के लक्षनों को रोग देता है, यानि बुड़ापा नहीं आता अगर नारियल का सेवन किया जाए, नारियल खाने से यादास भी बढ़ जाती है, यानि याद किया हुआ सब कुछ रहता है यानि जो चीज आप भूल जाते हैं वो आपको अच्छे से याद रहती हैं दोस्तो नारियल की गिरी में अगर आप बादाम और अखरोत और मिश्री मिला कर हर रोज खाते हैं तो इससे आपकी यादास बढ़ जाती है आपका दिमाग जाते हैं इन भरपूर गुणों के अलावा भी सूखे नारियल में काफी ओश्दिय गुण पाए जाते हैं जो हमारी सहित को फायदे ही देता है दोस्तो ये हमारे श्रीर में पोशक पत्रों की कमी को पूरा कर देता है जिससे हमें ताकत मिलती है तो चलिए दोस्तो अब आ श्री तागत पर बन जाता है यनि आप दूबले पतले हैं तो आप इसका सेवन करें आपका दूबलापन ख़तम हो जाएगा आपके अंदर तागत आ जाएगी क्योंकि ये तागत का ख़जाना है दोस्तो दूबलापन दूर करने के लिए आपने क्या करना है आधा लिटर दूद लेना है उसमें आपने 15-20 मखाने डाल लेने हैं 5-6 काजू 5-6 ही बदाम ले आप और 20 ग्राम सूखा नारियल ले और 3-4 चुहारों को उबाल ले दूद में डाल कर इन सब को दूद में अच्छी तरह से उबाल ले और उसका सेवन करें आप चाहे तो इसमें मिश्र ये तागत पर बन जाएगा शक्तिशाली बन जाएगा दोसों ये तागत का खजाना है इसलिए अगर आप दूद्ले बतले हो तो आप इसका सेवन चुरूर करें सूखे नारियल में दोसों कौपर होता है जो की दिमाग को तेज कर देता है या दास को भी मजबूत बना दे ये ऐसे एंजाइन पैदा करता है हमारे शिरीव में जो नियूरो ट्रांस्मिटर को बढ़ावा देते हैं जिससे हमारा दिमाग तेज रहता है कोई भी याद की हुई चीज हमें हमेशा के लिए याद रहती है वह हम कभी भी नहीं गूलते इसलिए दोसों यादास को मजब भी इससे पूरी हो जाती है एनीमिया रोग इससे खतम हो जाता है साथ ही साथ दोसों अगर श्रीर में कमजोरी है वो भी इससे दूर हो जाएगी और खून की कमी ही पूरी नहीं करता है बलकि हमारे श्रीर में खून को भी साफ कर देता है इसलिए दोसों की कमी को पूरा कर करने के लिए एनीमिया रोग से बचने के लिए और अपने कूल को शुद करने के लिए कमजोरी दूर करने के लिए आप नारियल का सेवन जरूर करें इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं सूखे नारियल में डाइटरी फैट भरपूर मात्रा में होता है ये दिल को दुरूस रखने म हमारी मदद करता हैं जिससे हार्ट समन्दी रोगों का खतरः कम हो जाता है यदि आपको heart blockage है कॉलेस्टोल आपका बढ़ रहा है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि ये दो कॉलेस्टोल को कम कर देता है हाट ब्लोकेज को कम कर देता है जिससे की हार्ट अटेक आने का खत्रा भी कम हो जाता है इसलिए दोस्तों आप इसका प्रियोग जरूर करें कुरूशों को हर रोज 38 ग्राम डाइटरी फाइबर लेना चाहिए जबकि महिलाओं को हर रोज 25 ग्राम डाइटरी फाइबर की जूरूत होती है और डाइटरी फाइबर हमें सुखे नारियल से मिल जाता है अगर हम इसका सेवन करें और हमारे दिन के लिए ये बहुत ही फाइदा करता है सुखे नारियल में दोस्तों सिलेनियम भी होता है इसलिए इसे खाने से शरीर की जो रोग प्रतिरोदक्षमता है इम्यून सिस्टम है शरीर का वो बढ़ जाता है जिससे क्या होता है हमारे शरीर में ब्युमारियन नहीं लगती अगर लग भी जाती है तो वो ज़्यादा देर तक नहीं पिकती ये प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत कर देता है और हमारे लिए ये बहुत ही फाइदेमंद है सूखे नारियल में दोसो कॉलेस्टोल, फाइबर, मैगनीशियम, कॉपर और सिलेमियन जैसे पोशकता तो पाय जाते है इसलिए हर रोज अगर इसका सेवन किया जाए तो श्रीर की जो ठकान है और कमजोरी वो दूर हो जाती है दोसो इसमें बैड कॉलेस्टोल को कम करने की शक्ती होती है और अच्छे कॉलेस्टोल को बढ़ाने की शक्ती होती है यानि कि दोस्तो कॉलेस्टोल को ये लेवल पर रखता है, बैलेंस करके रखता है हमारे शिवी में कॉलेस्टोल को, जिससे आपको हार्ट ब्लोकेज नहीं होती और हार्ट अटक नहीं होता, और मैगनीशियम भी हमारे हार्ट के लिए बहुत ही जरूरी है, दोस्तो आप इसक जाता है कि वो कौन है, क्या उसका रिष्टा है किसी के साथ, वो सब कुछ भूल जाता है, तो इस बीमारी से बचने के लिए भी सूखे नारियल का प्रियोब करें, illusions जैसी घातक बीमारी को ये ठीक कर देता है, सूखे नारियल में दोस्तों, breast cancer और prostate cancer के सेल्स को बनने से रोपने की शंता भी होती है इसलिए अपने डाइट में इसे जुरू शामिल करें पाचन तंतर अगर आपका कमजोर है तब भी ये आपकी हेल्प करेगा पेट से जुड़े रोगों को ये ठीक कर देता है जैसे गैस, कब्ज, एसिडिटी सब में ये रामबा कि इसमें दोस्तों थारैड गंती को भी ठीक करने की शमता होती है ये आप इसका सेवन करते हैं तो आपका थारैड भी कंट्रॉल में आ जाता है ये आपका थारैड बढ़ रहा है तो सुखे नारील का प्यूग जूरू करें एक हक्ते तक इसका सेवन करें कम से कम एक बार जरूरी से खाएं और दोस्तों इससे आपका मुटापा भी नहीं बढ़ता मुटापा कंट्रोल में आ जाता है जिन लोगों को मुटापे किसमस्या है अपना मुटापा कम करना चाहते हैं वह इसका जरूर सेवन करें यह दि दोस्तों आपको जॉइंट पेन हैं हडियों में कम जोले हैं कहीं पर भी जॉइंट पेन हैं कमर में दर्द हैं हात पैर में थर यह दोस्तों आपकी लिल्ण तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं इसका सेवन करने से आपकी आँखों की रोशनी बढ़ जाती है और मोटे से मोटा जश्मा भी उतर जाता है तो दोस्तों इन सब रोगों को खतम करने के लिए जैसे कि जॉइंट पेन, आँखों की कमजोरी, ऐलजाइमर, ठकान, कमजोरी, खून की कमी या दास्त को अगर मजबूत बनाना चाहते हैं, दुबलपन को खतम करना चाहते हैं, अपने रोग प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप सूखे नारियल का प्रियोग जुरूर करें, कम से कम 20 ग्राम हर रोज आपने सूखा नारियल काना हैं, यदि आप ऐसा करते हैं, तो आपके अनेक रोग इससे ठीक हो जाएंगे, तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जुरूर करें, साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और स हमारी आने वली सभी वीडियो की मोटिवेशन मिलती रहे, धन्यवादों से,